सब्सक्राइब कीजिए AJJU EDUCATION यूट्यूब चैनल को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोज़ देखने के लिए। सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
हाँ जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल AJJU EDUCATION पर। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन। दोस्तों आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं तापमान के आधार पर जो अचालकों का वर्गीकरण किया जाता है वो किस प्रकार से किया जाता है, उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा और एग्जाम में लगभग क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं इससे संबंधित। कई बार ऐसे पूछा जाता है जो वायु वर्ग के अचालक पदार्थ होते हैं उनकी अधिकतम सुरक्षित जो ताप सहने की शक्ति होती है या सीमा होती है वो कितनी होती है, यह पूछा जाता है कई बार। या ऐसे पूछा जाता है 155 डिग्री सेल्सियस जो सुरक्षित अधिकतम तापमान सहने की सीमा होती है वो कौन से वर्ग की होती है, ये भी पूछा जाता है। यानी कुल मिला के बात करें तो वर्ग और इनकी जो तापमान है उनको हमें याद रखना होगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो एक नंबर पे आता है वाई, यानी वाई वर्ग की। वाई वर्ग होता है, इसके अंदर आते हैं सूत, रेशम और सामान्य कागज, यानी ये तीन प्रकार के अचालक पदार्थ आते हैं जिनको वाई वर्ग में रखा गया है। और इसकी अधिकतम सुरक्षित जो तापमान सहने की शक्ति होती है या सीमा होती है वो होती है 90 डिग्री सेल्सियस, यानी 90 डिग्री सेल्सियस तक ये तापमान सहन कर सकते हैं, इससे ऊपर नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, दूसरा आता है ए, यानी ए वर्ग या ए श्रेणी। तो इसकी जो अधिकतम सुरक्षित तापमान सहने की जो सीमा होती है वो होती है 105 डिग्री सेल्सियस, 105 डिग्री सेल्सियस। इसके अंदर आते हैं सूत, रेशम और तेल में भीगा हुआ कागज, यानी तीन प्रकार के पदार्थ होते हैं। तीसरा है ई, यानी ई श्रेणी, ये होता है 120 डिग्री सेल्सियस तक, यानी 120 डिग्री सेल्सियस तक ये ताप सहन कर सकता है। इसके अंदर आते हैं लेदरॉइड पेपर, एम्पायर क्लॉथ और फाइबर, ये तीन प्रकार के अचालक पदार्थ होते हैं। चौथा आता है दोस्तों बी श्रेणी। बी श्रेणी 130 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन कर सकते हैं, जिसके अंदर आते हैं अभ्रक, जिसको माइका बोला जाता है। एक होता है सॉरी फाइबर ग्लास, एक होता है एस्बेस्टस, यानी ये तीन प्रकार के अचालक पदार्थ या कुचालक पदार्थ आते हैं। पांचवी श्रेणी होती है एफ, यानी एफ होता है वो 155 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन कर सकते हैं। एफ के अंदर कौन-कौन से अचालक पदार्थ आते हैं? इसके अंदर आते हैं अभ्रक, फाइबर ग्लास और एस्बेस्टस। ये आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लेना इस।
अगला है छः नंबर एच श्रेणी या एच वर्ग। तो ये जो तापमान सहन करता है वो होता है 180 डिग्री सेल्सियस तक। और इसके अंदर कौन कौन से पदार्थ आते हैं? इसके अंदर आते हैं एलास्टोमर और अभ्रक, फाइबर ग्लास, एस्बेस्टस के मिश्रण से बने पदार्थ, यानी इन सभी से जो पदार्थ बनते हैं मिश्रण से, तो वो एच श्रेणी में आते हैं, जिनकी तापमान सहने की जो क्षमता होती है वो होती है 180 डिग्री सेल्सियस तक। अगला है दोस्तों सात नंबर, यानी इसको सी श्रेणी में बोला जाता है। इसके अंदर तीन प्रकार से होते हैं। जैसे मान लो, या इसको ऐसे मान लीजिए 200 से 250 के बीच में, ऐसे भी बोला जाता है इसको। यानी इसकी जो ताप सहने की जो क्षमता होती है वो होती है 220 डिग्री सेल्सियस से लेकर 250 डिग्री सेल्सियस के बीच में। इसके अंदर आते हैं अभ्रक, चीनी मिट्टी, कांच, क्वार्ट्ज और इनसे बने पदार्थ। तो समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों जो तापमान के आधार पर अचालक पदार्थ होते हैं उनका वर्गीकरण किया जाता है, यानी कौन सा जो अचालक पदार्थ है उसकी ताप सहने की जो क्षमता होती है वो कितनी होती है। तो उसी प्रकार से इनको बांटा गया है सात वर्गों में। सात वर्ग कौन कौन से होते हैं दोबारा बता देता हूँ। पहला वर्ग हो गया वाई, दूसरा हो गया ए, तीसरा हो गया ई, चौथा हो गया बी, पांचवा हो गया एफ, छठा हो गया एच और सातवां हो गया सी। सी वर्ग होता है, इसको 220 डिग्री सेल्सियस लेकर 250 डिग्री सेल्सियस तक ताप सहन कर सकते हैं। इसके अंदर जो पदार्थ आते हैं, इसके अंदर आते हैं अभ्रक, चीनी मिट्टी, कांच, क्वार्ट्ज और इनसे बने पदार्थ। पहला होता है वाई, ये 90 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन कर सकता है। सूत, रेशम, सामान्य कागज। ए होता है 105 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन कर सकता है। इसके अंदर सूत, रेशम, तेल में भीगा कागज आता है। ई जिसके तापमान सहने की जो क्षमता होती है 120 डिग्री सेल्सियस, जिसके अंदर लेदरोइड पेपर, एम्पायर क्लॉथ और फाइबर आ जाते हैं। और चौथा होता है बी, यानी ये 130 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन कर सकते हैं। इसके अंदर अभ्रक, फाइबर ग्लास और एस्बेस्टस आते हैं। अगला होता है एफ श्रेणी पाँच नंबर, ये 155 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन करती है। इसके अंदर अभ्रक, फाइबर ग्लास और एस्बेस्टस आ जाते हैं। छठी श्रेणी होती है एच, जो 180 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन करती है। इसके अंदर एलास्टोमर, अभ्रक, फाइबर ग्लास और एस्बेस्टस के मिश्रण बने पदार्थ आते हैं। तो दोस्तों समझ में आ गया होगा आपको सात श्रेणियों के बारे में जिनके अंदर अचालकों को बांटा गया है तापमान के आधार पर, यानी कौन सा जो अचालक पदार्थ है वो कितना तापमान सहन कर सकता है। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ में लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो नया कैंडिडेट है वो मुझे सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम। लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं जो IT electrician base पे वैकेंसी आती है उसके अंदर, यानी वर्ग के बारे में या इनका तापमान के बारे में पूछ लेते हैं कोई भी क्वेश्चन में।